नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SSC learning point by Singh sir. आज हम करेंगे एसएससी सीजीएल मेंस का पेपर जो हमारा 26 अक्टूबर को हुआ था। चलिए फिर इसका सॉल्यूशन करते हैं, देखते हैं इसमें कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं। वैसे जहां तक ऑब्जर्व किया है कि पेपर पिछली बार की अपेक्षा बहुत अच्छा आया है, ठीक है। थोड़े से कुछ क्वेश्चन टाइम टेकिंग थे, लेकिन कुछ क्वेश्चन आसान भी थे। अगर उनमें फंस गए होगे तो आपको जरूर पेपर में कुछ ना कुछ तो दिक्कत हुई होगी। तो आपको इस आप पेपर को एनालाइज करना और आपको देखना है कि किस तरीके से चीज़ें पूछी जा रही हैं। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए। ये देखो पहला सवाल है, ये क्या है, इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ते थे, अब काफ़ी टाइम हो गया, मुझे तो पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ती इन सब चीज़ों की, प्रोबेबिलिटी की पढ़ती थी, पढ़ने लगी तो मैंने थोड़ा उसको कर लिया कि पेपर सोल्यूशन कराएंगे तो ये आएगा। अब ये पढ़ा हुआ नहीं था, लेकिन हाँ ट्वेल्थ में अच्छे से पढ़ा हुआ था तो उसको दोबारा से एनालाइज करना पड़ा, ठीक है। पर देखो कह रहा था odd in favour odd in against की बात हो रही थी, यानी कि ये वाली चीज़ हमको चाहिए थी। यहाँ पर हमें कुल मिलाकर इस पर काम करना था, ठीक है। अब यहाँ पर सिंपल से आपके फार्मूले कुछ पता होने चाहिए थे, नहीं तो फिर दिक्कत होगी। जैसे पी ए पे बार यूनियन बी के बी पे बार बराबर पी ए पे बार प्लस पी बी पे बार माइनस का पी ए पे बार इंटरसेक्शन बी पे बार। अब यहाँ पर देखो यही चीज़ है कि ये सब क्या है, इलेवन ट्वेल्थ की बात है तो वहाँ पर पढ़ना पढ़ना पड़ता था, लेकिन यहाँ पर इतनी ज़रूरत नहीं थी, लेकिन अब पूछ लिया तो इसको भी पढ़ना पड़ेगा। और फिर ज़रूरी नहीं कि एक सवाल से ही आपका सिलेक्शन होगा, इसको छोड़कर भी आप कर सकते थे। तीन चार सवाल जो आपके पास सवाल अच्छे थे उनको छोड़कर आपको करना था, लेकिन अगर आप उनमें फंसे होंगे तो पेपर वाकई में बहुत अच्छा आपके लिए बन गया होगा। ये तो हंड्रेड परसेंट बात है, थोड़ा सा कैलकुलेटिव था ना इसलिए। अब इसको निकालने के लिए देखो हमें क्या करना पड़ेगा, पी ए पे बार इंटरसेक्शन बी पे बार बराबर में वन माइनस का पी ए यूनियन बी हो जाएगा। तो यहाँ पर वन माइनस का ये इसका मान कितना दिया गया था, पाँच बटे में नौ दिया गया था, यानी कि नौ से पाँच चला गया, चार बटे में नौ आ गया, यानी कि इसका मान आ गया चार बटे में नौ आ गया। इसका मान आपको पता था क्या, बिल्कुल पता था, तेरह बटे में सत्ताईस हो गया बराबर में। अब इसी तरीके से यहाँ पर थोड़ा पी और लगा लेना, ये पी इसके साथ आएगा, ठीक है, ये मिसिंग है, ग्यारह बटे अठारह। अब यहाँ पर अगर पी ए की पावर बार निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, वन माइनस का ग्यारह बटे अठारह, यानी कि सात बटे में अठारह आ जाएगा। तो इसको यहाँ पर लिख देंगे सात बटे अठारह प्लस का पी बी पे बार आ जाएगा, माइनस का चार बटे में नौ आ जाएगा। तो इस साइड देखो ये भी अठारह, ये भी इधर भी नौ दूनी अठारह कर ले, इधर भी कर लेते हैं, चार दूनी आठ हो गया, तो सात इधर आ जाएगा, माइनस का बनाएगा, यानी कि तेरह बटे में सत्ताईस प्लस का एक बटे में अठारह, क्योंकि ये आठ और सात माइनस का वन बनाया होगा, ये आ जाएगा पी बी के पार बी की पावर बार बी पर।
बी पे वार हो जाएगा। अब इसको सॉल्व कर लेते, देखो सत्ताईस दूनी चौवन होता, अठारह तिया भी चौवन होता, चौवन करेंगे सत्ताईस दूनी चौवन, तेरह दूनी छब्बीस हो गया, अठारह तिया चौवन, तीन आ गया, पी वी पे वार हो गया। अब इसको जब बराबर सॉल्व करके लिखेंगे तो उनतीस बटे में कितना आ जाएगा, चौवन आ जाएगा। अब इसी पर हमें जब काम करना था तो उस पर हम रख देते फार्मूला जो स्टार्टिंग में हमने लिखा था इसके ऊपर, यानी कि उनतीस बटे में चौवन बटे में पी बी चाहिए था। अब देखो ये तो निगेटिव वाला आ गया ना, अब इस पर अगर हमें पहुंचना होगा तो क्या करना पड़ेगा, वन माइनस का उनतीस बटे में चौवन करना पड़ेगा, तब निकल के आ जाएगा। यानी कि चौदह से नौ गया तो पांच बच गया, और फिर बचा चार, चार से दो गया दो, पच्चीस बटे में चौवन आ गया। तो इधर लिख देंगे पच्चीस बटे में चौवन, तो ये कैंसिल आउट हो गया, यानी कि उनतीस बटे पच्चीस हमारा आंसर आ जाएगा। तो ये अच्छा सवाल है, अगर आपने नहीं पढ़ रखा हुआ तो नहीं करना है बिल्कुल भी, तुक्का वगैरह कुछ नहीं लगाना है। तुक्का तब लगाया जाता है, हमेशा ध्यान रखो, अगर आपके दो ऑप्शन क्लियर हो तभी तुक्का लगाओ, नहीं तो किसी भी तरीके से लगाना ही नहीं है। ठीक है, चलो फिर अगला सवाल। किसी टावर के शीर्ष से 10 मीटर ऊंची बिल्डिंग के शीर्ष का अवनमन कोण 60 डिग्री है। यदि टावर और बिल्डिंग के बीच की दूरी इतनी है तो उस टावर की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। अब ये रहा आपका टावर, ये रहा बिल्डिंग, इनके बीच कितना था, 60 डिग्री का अवनमन कोण था, यानी कि अवनमन इस तरीके से बनता है, पैरेलल लाइन हो जाती तो ये क्या हो जाता है, ये भी 60 हो जाएगा, यानी उन्नयन कोण भी हो जाएगा। अब कह रहा था 10 मीटर ऊंची बिल्डिंग, यानी कि ये 10 मीटर ऊंची हो गई और उनके बीच की दूरी 50 रूट थ्री थी, तो चाहे यहाँ पर लिख लो चाहे यहाँ लिख लो, ये 30 डिग्री हो जाएगा। जब आप इसमें लगाओगे क्या रेशियो वाला मेथड, तो यहाँ पर जाते हैं तो रूट थ्री का गुणा हो जाता है, यानी कि पचास रूट थ्री गुणे में रूट थ्री, तो ये 150 हो गया। ये कितना था, 10 था, इन दोनों को जोड़ेंगे तो आंसर 160। अगला सवाल, एक परीक्षा में अधिकतम 25 में से 15 छात्राओं के इतने इतने नंबर है, डेटा के इस सेट के बहुलकों का गुणनफल क्या होगा। इसमें यह देखना था कि कौन से नंबर एक तो दो बराबर आ रहे होंगे, ऊपर से सबसे ज्यादा बार, तो केवल देखो ये एक 13 रहा, ये 13 रहा, ये 15 रहा और यहाँ पर एक ये 15 रहा, यानी कि हमारे पास 13 गुणे में 15, 15 तिया 45, जैसे ही यूनिट डिजिट देखा आंसर आपको लगा देना था। अगला सवाल, मैं फिर कहूंगा पेपर का प्रेशर अलग होता है, घर पे बैठ के करना अलग होता है, तो पेपर अपने लेवल पे अच्छा आता है, लेकिन हाँ आपको इस पर काम करना होगा कि कौन से क्वेश्चन हमें छोड़ने हैं कौन से करने हैं, तभी नंबर अच्छे आएंगे। पूरे 50 के चक्कर में रहोगे, यानी कि सॉरी 30 के चक्कर में रहोगे तब नहीं हो पाएगा। ए, ए और बी मिलकर एक कार्य को इतने दिनों में पूरा कर सकते हैं, बी और सी मिलकर इतने दिनों में पूरा कर सकते हैं, जबकि सी और ए मिलकर उसी कार्य को 15 दिनों में पूरा कर सकते हैं। डी को साथ लेते हुए जो सी की तुलना में 40% कुशल है, ए बी सी मिलकर किसी का उसी कार्य को कितने दिनों में पूरा कर लेंगे। तो देखो ये तो 12.5% लिखा हुआ है, अगर परसेंटेज मानते तो, वरना तो नहीं लिखा हुआ। तो इसको देखो हम लिख सकते हैं ए प्लस बी को एक सौ पच्चीस बटे में सौ कर लो, यहाँ पर जीरो, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस हो गया, पच्चीस चौकू सौ हो गया, यानी कि पच्चीस बटे में दो हो गया। इसी तरीके से बी प्लस सी का भी लिख लो, आप यहाँ से भी डायरेक्ट भी कर सकते हैं, देखो कैसे कर सकते थे, एक सेकंड रुको, अगर ना भी लिखते तो जैसे ए प्लस बी का दिया था साढ़े बारह, बी प्लस सी का दिया था अठारह दशमलव सात पाँच और सी प्लस ए का दिया था पंद्रह, अठारह दशमलव सात पाँच एलसीएम हो गया। इधर से करेंगे तो ये पंद्रह पना पचहत्तर, पंद्रह दूनी तीस, यानी कि पंद्रह बार ये हो गया। पॉइंट आ जाएगा एक के बाद, क्योंकि यहाँ पर देखो एक के बाद पॉइंट है, यहाँ पर दो के बाद पॉइंट है। इधर करेंगे ये तो वन हो गया, इधर करेंगे तो पंद्रह एकम पंद्रह तीन बच गया, पंद्रह दूनी तीस सात बच गया, पंद्रह अपना पचहत्तर दो के बाद पॉइंट आ गया। अब यहाँ पर देखो अगर हम तीनों को जोड़ेंगे A plus B plus C तो ये वन पॉइंट फाइव प्लस का वन प्लस का वन पॉइंट टू फाइव हो गया, तो पाँच आ गया, पाँच दो सात आ गया और ये तीन दशमलव सात पाँच बटे में दो आ गया, ये A plus B plus C का हो गया। अब यहाँ पर देखो अगर सी का हमें निकालना पड़ेगा तभी तो चालीस परसेंट कर पाओगे, नहीं तो कैसे करोगे। तो तीन दशमलव सात पाँच यानी कि तीन सात पाँच बटे में दो सौ माइनस का किसका करना पड़ेगा, ए बी का, यानी कि वन पॉइंट फाइव करना पड़ेगा। तो वन पॉइंट फाइव आप हटाएंगे तो यहाँ पर दस हो गया, यानी कि इसमें कर दो किसका, बीस का गुणा कर दो, इसमें भी बीस का गुणा कर दो, तो पंद्रह दूनी तीस यानी कि पचहत्तर बटे में दो सौ आ गया किसका, सी का आ गया। अब सी का आ गया तो अगर हम डी का निकालेंगे तो पचहत्तर बटे में दो सौ गुणे में इसका चालीस परसेंट कुशल है, ठीक है। तो पच्चीस तिया पचहत्तर कर लो और पच्चीस चौकू सौ, चार एकम चार कर लो, दो दो पंजे दस कर लो और दो एकम दो कर लो, यानी कि पॉइंट वन फाइव आ गया किसका, डी का आ गया, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा कैलकुलेटिव है, थोड़ा सा नहीं बहुत ज़्यादा है, ठीक है, थोड़ा सा कहना गलत होगा। अब यहाँ पर क्या करेंगे, इसमें हमें जोड़ना पड़ेगा, यानी कि पूरा काम अठारह दशमलव सात पाँच बटे में कर देंगे तीन दशमलव सात पाँच बटे में दो प्लस का कर देंगे पॉइंट वन फाइव अपॉन में कर लेते हैं टू, इधर भी दो कर देते हैं, यानी कि ये कितना हो गया पंद्रह दूनी तीस, यानी कि पॉइंट थ्री आ गया। इधर करेंगे तो ये पाँच हो गया, सात तीन दस की जीरो, हासिल लगा एक हो गया, चार दशमलव जीरो पाँच बटे में दो आ गया। अब इसी से हमें इसमें भाग करना था, गुणे में दो कर देते। अब कैलकुलेटिव है, इसके लिए कुछ कर नहीं सकते, इसीलिए ये पेपर अच्छा हो गया, क्योंकि देखने में तो आसान है लेकिन कैलकुलेशन कितनी है ये भी तो समझनी पड़ेगी बात को। यहाँ से किया तो पाँच अट्ठे चालीस, पाँच एकम पाँच हो गया, इधर किया तो पाँच तिया पंद्रह, तीन बच गया, पाँच सत्ते पैंतीस हो गया और दो बचा पचम पच्चीस हो गया। अब यहाँ पर सात पाँच बारह और तीन पंद्रह हो गया, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन पंजे पंद्रह हो गया, तीन दूनी छः हो गया, सत्ताईस तिया इक्यासी हो गया। यानी कि अब हम ऑप्शन चेक कर लें क्या एक बार, क्योंकि ऊपर हमको दो पंजे दस, दो दूनी चार एक पाँच, दो एकम दो बटे में सत्ताईस, हमें चाहिए ऊपर यूनिट डिजिट जीरो, तो नौ सत्ते तिरसठ में सात जोड़ेंगे जीरो यहाँ पर मिल रहा है, यहाँ पर तो हो ही नहीं सकता क्योंकि सत्ताईस अब कटने वाला नहीं है। ये हो सकता है नौ सत्ते तिरसठ सात, यहाँ पर भी जीरो मिल रहा है, ये भी नहीं हो सकता। दो ऑप्शन कैंसिल आउट हो गए। अब देखो नौ बार तो भाग जाना ही जाना, ये तो कंफर्म हो गया, यानी कि हमें ये देखना कि बचेगा कितना। अगर सत्ताईस का टेबल याद है तब तो ठीक है, वैसे सत्ताईस नहीं में दो सौ तैंतालीस होता है, नहीं भी याद है तो आप ओरल करके देखना पड़ेगा कि कितना बन रहा है, ठीक है। तो सत्ताईस ने में कितना होता है दो सौ तैंतालीस, बचेगा कितना सात बचेगा, यानी कि नौ सही सात बटे में सत्ताईस हमारा आंसर, ठीक है। तो ये बहुत कैलकुलेटिव सवाल था, इसको बिल्कुल भी इजी नहीं बोलेंगे, पेपर में करना इतनी जल्दी नहीं होगा, आपको स्किप करना ही पड़ेगा, दोबारा में इस पर आना पड़ेगा, ठीक है। चलो फिर अगला सवाल करते हैं। ए बी और सी की औसत आयु 20 वर्ष है। दो वर्ष पहले ए और बी की आयु का योग छह की आयु से सी की आयु से छह अधिक था। सी की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। तो देखो A plus B plus C direct आप इसमें इसका सम निकाल लो, साठ हो गया। दो वर्ष पहले ए और बी की आयु का योग सी की आयु से छह अधिक था, तो दो वर्ष पहले अगर हम जाते तो इसमें से हमें कितना माइनस करना पड़ता छः, क्योंकि सबका मिलाकर कितना होता दो दो चार दो छः होता, तो ये दो वर्ष पहले की आ जाती। तो A plus B plus C ये कितना आ गया चौवन आ गया। अब इन दोनों में छः का डिफरेंस था, किसमें ए बी और सी में, तो इसमें से हम माइनस कर देते हैं चौवन माइनस का छः, तो बचा कितना है अड़तालीस। अब अड़तालीस को दो भाग में कर देंगे, चौबीस और चौबीस हो गया, यानी कि इनके पास भी चौबीस है, इनके पास भी चौबीस है, लेकिन किसको ए बी की आयु का योग सी की आयु से छह अधिक था, यानी कि ये छह अधिक रहा होगा, ये कितना रहा होगा तीस रहा होगा। सी की वर्तमान आयु, अब ये बताओ चौबीस कब की थी, दो वर्ष पहले की, तो चौबीस प्लस का दो कर देंगे तो ये छब्बीस हमारा आंसर आ जाएगा। अगला सवाल, बीस पैंतीस और दस की तीन क्रमागत छूटों के बराबर एकल छूट कितनी होगी। अब इस सवाल में देखो चाहे आप सक्सेसिव लगा लो चाहे डायरेक्ट कर लो। अब क्या करते हैं इनको देखो फार्मूला तो पता ही होगा ना, ए प्लस बी माइनस का ए बी अपॉन में हंड्रेड, तो दोनों को जोड़ा तीस बीस पचास और पचपन हो गया, पचपन माइनस का बीस पंजे सौ और पाँच सत्ते पैंतीस हो गया, तो पंद्रह से सात गया आठ अड़तालीस आ गया। अब अड़तालीस और दस के साथ लेंगे, इन दोनों को जोड़ देंगे तो अट्ठावन माइनस का फोर पॉइंट एट, यानी कि अट्ठावन से पूरा पाँच चला गया तो कितना बचा तिरपन, दस से आठ गया तो आंसर। अब आपको कैलकुलेशन कितनी करनी ये आपको पता होना चाहिए। अब ऐसा तो नहीं हर चीज लिख के करोगे, थोड़ा सा उसको करना पड़ेगा। अगला सवाल, एक समृद्ध घनाव की लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई का अनुपात इतना दिया गया है, इस घनाव का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल इतना है, तो इस घनाव का आयतन ज्ञात कीजिए। अब देखो यहाँ पर संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल की बात हो रही है, यहाँ पर देखो छह तिया अठारह, तीन दूनी छह, और छः दूनी बारह। आपको फार्मूला पता है two L B plus B H plus H L होता है। अब इनको सबको जोड़ेंगे तो बारह, अठारह, बारह, तीस और छः छत्तीस हो गया। लेकिन आपके दिमाग में ये भी चलना चाहिए इसमें दो का गुणा होना है और इनके सबके साथ अगर x लगाओगे तो एक्स स्क्वायर भी तो आना पड़ेगा, नहीं तो कैसे बात बनेगी। बराबर में क्या दिया था, अठारह सौ दिया था। तो यहाँ पर करेंगे अट्ठारह दूनी छत्तीस हो जाएगा, दो दूनी चार यानी कि x बराबर पाँच आ गया, क्योंकि पच्चीस आ जाएगा इधर। अब क्या निकालना था, घनाभ का आयतन निकालना था, यानी कि छह गुणे में तीन गुणे में दो गुणे में एक्स की पावर थ्री। अब चाहते तो आप मल्टीपल भी चेक कर सकते थे, नौ का मल्टीपल कौन कौन सा मिल रहा था, पाँच चार नौ नहीं होगा, चार दो छः नौ नहीं हो रहा, आठ चार बारह नहीं हो रहा, केवल एक ही था, क्योंकि यहाँ पर भी तीन दूनी छः बनेगा ना, तीन तरह का नौ का मल्टीपल हो गया। बाकी छः तिया अठारह, अठारह दूनी छत्तीस गुणे में पाँच की पावर तीन हो जाएगा, एक सौ पच्चीस हो जाएगा। अब गुणा करना पड़ेगा, या तो ऐसा कर लेते पच्चीस गुणे में पाँच कर लो, पाँच छक्का तीस हो गया, पाँच तिया पंद्रह, तीन अठारह गुणे में पच्चीस हो गया, जीरो पच्चीस अट्ठे दो सौ, वहां से लगा बीस, पच्चीस से कम पच्चीस बीस पैंतालीस सौ। अगला सवाल, एक समबाहु त्रिभुज एबीसी एक वर्ग बीसीडी के ऊपर स्थित है और इतना इतना हमको निकालना था। तो देखो बी सी डी ई, तो ये बी सी और डी और ई हो गया। कह रहा था एबीसी एक वर्ग है, वो भी क्या ऊपर स्थित है, यानी कि बाहर स्थित होगा, तो ये ए हो गया। कह रहा था ई ए बी, यानी कि यहां से इसको मिलाएंगे और ए ई बी, ए ई बी, ठीक है, इन दोनों एंगलों को हमें निकालना था। एक चीज बताओ, ये तो नब्बे हो गया, ये समबाहु त्रिभुज हो गया साठ हो गया, यानी कि ये दोनों तो भुजाएं बराबर हो गई, क्योंकि जब ये भुजा इसके बराबर है तो ये ऑटोमेटिक दोनों बराबर हो जाएंगी। तो यहाँ पर एक चीज देखो, ये कितना हो गया, डेढ़ सौ हो गया पूरा ये वाला, एक सौ अस्सी से घटाएंगे डेढ़ सौ तो बचा कितना, तीस बचा। तीस का आधा करेंगे यानी कि दोनों कितने आ गए, ये भी पंद्रह आ गया, ये भी पंद्रह आ गया। आप पंद्रह प्लस का तीन गुणे में पंद्रह, यानी कि आंसर साठ। अगला सवाल, विपिन किसी यात्रा की एक तिहाई दूरी इतनी की चाल से और शेष दूरी 40 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से तय करता है। यदि उसे यात्रा पूरी करने में 12 घंटे लगे हों तो यात्रा की कुल दूरी कितनी थी। अब इसमें कुछ इक्वल तो है नहीं जो रेशियो पे काम कर लिया जाए, आपको डायरेक्ट ही सोचना पड़ेगा कि कैसे बात बनेगी। अब एक तिहाई कह रहा था, यानी कि पूरा मान लेते कि थ्री रही होगी डिस्टेंस थ्री है, तो एक तिहाई करेंगे तो ए अपॉन में तीस की चाल से गया, फिर टू ए अपॉन में चालीस की चाल से गया, इसमें पूरा बारह घंटे उसको लग गया। यानी कि इधर करेंगे तो ये बीस हो गया, एलसीएम ले लेंगे तो साठ हो गया, यानी कि टू ए प्लस का थ्री ए बराबर में बारह हो गया, यानी कि फाइव ए बराबर में बारह गुणे में साठ हो गया, यानी कि ए बराबर में इधर करेंगे तो ये बारह हो जाएगा, तो एक सौ चवालीस हो गया। लेकिन हमने डिस्टेंस थ्री ए मानी थी तो तीन का दोनों तरफ गुणा कर देते हैं, तो तीन चौकू बारह हो गया, यूनिट डिजिट से काम बना नहीं बना, तीन चौकू बारह हो गया, चौदह तीन बयालीस, एक तैतालीस आंसर। अगला सवाल।
पी रेशियो क्यू दिया गया था और क्यू रेशियो आर दिया गया था, इसका मान निकालना था। अब यहाँ पर देखो P plus Q, P plus Q हमें पता था चार तीन सात दिया गया, यानी कि सात हमें एक ही ऑप्शन में दिया गया था, बाकी कहीं पर भी सात नहीं है। या सात होता, सात का मल्टीपल हो सकता था, कुछ भी हो सकता, लेकिन सात को आना पड़ता, तो इस वजह से आंसर हमारा डायरेक्ट निकल आया। अगर इस तरीके से नहीं सोच पाते, देखो यहाँ पर भी सात चार ग्यारह बन रहा था, दूसरे में क्या चाहिए था, ग्यारह चाहिए था, तो इसमें भी ग्यारह नहीं, इसमें भी ग्यारह नहीं, इसमें भी ग्यारह नहीं, इसमें तो था। अब तो सोच पाते। अब उसके अलावा सिंपल सा एक ही तरीका बचता, रेशियो मेंटेन करें, उसके बाद निकालें सारा, ठीक है। चलो फिर अगला सवाल करते हैं। वैसे भी देखने से ही पता लग रहा है कि ये चार है ना, दोनों जगह सेम वैल्यू है, तो गुणा भाग तो इधर उधर होगा नहीं कुछ, तो आसानी से आ सकता था। पच्चीस छियालीस और बाई का औसत ग्यारह है, तो बाई का मान क्या होगा। देखो सिंपल सी बात है भाई, बाई बराबर ग्यारह तिया तैतीस, माइनस का पच्चीस और माइनस का छियालीस हो जाएगा। अब आंसर तो माइनस में ही आना, सारे ऑप्शन माइनस में थे, यूनिट डिजिट में आपको देखो सोचना था बस, यानी कि छः पाँच ग्यारह हो गया, इधर तीन बचा है, यानी कि आपको ग्यारह से तीन घटाओगे तो आठ यूनिट डिजिट मिलेगी, बाकी आप आराम से कर सकते थे, आसान था ये तो। अगला सवाल, ताश की एक गड्डी से प्रतिस्थापन के साथ एक के बाद एक तीन कार्ड निकाले जाते हैं। पहला कार्ड जैक, दूसरा कार्ड काला कार्ड और तीसरा कार्ड सम संख्या वाला कार्ड होने की प्रायिकता क्या है। देखो पहला कार्ड जैक, जैक देखो एक कितने हो सकते थे, चार होते हैं पूरी गड्डी में, तो चार यानी कि फोर सी वन और टोटल कार्ड बावन सी वन, क्यों टोटल में से भी तो एक ही ले रहे हैं, यानी कि ये कंडीशन हो गई। अब दूसरी कंडीशन में अब पहला कार्ड हो चुका है, दूसरा कार्ड काला, काला कितने होते हैं भाई, छब्बीस होते हैं, छब्बीस सी वन और यहाँ हो जाएगा बावन सी टू, क्योंकि हमें टोटल में से नहीं देखना, टोटल में से भी देखना पड़ेगा। इवन का नंबर आता है तो देखो एक से लेके दस तक देखना है। अब ये नहीं कि आप उधर गुलाम भी देख रहे हैं, बादशाह भी देख रहे हैं, उसको नहीं देखना होता है। दो चार छः आठ और दस हो गए, तो यहाँ तक कितने बने, पांच बने। पचास तक जाओगे तो कितने बन जाएंगे, चार का गुणा कर दो यानी कि बीस आ जाएंगे टोटल मिलाकर, ठीक है। अब ये बावन गिनती मत सोचना, गिनती के हिसाब से कहोगे कि बावन भी तो हो सकता है, ये सब नहीं करना है, फिर गलत हो जाएगा। तो बीस सी वन अपॉन में हो जाएगा फिफ्टी टू सी वन। अब इसको कैलकुलेशन कर लो, चार बटे में बावन गुणे में छब्बीस बटे में बावन गुणे में बीस बटे में बावन, ये हो गया हमारा, चार से तो कटेगा नहीं, दो दूनी चार कट जाएगा ना, चार एकम चार, चार तिया बारह हो गया, छब्बीस दूनी बावन हो गया, चार पंजे बीस हो गया, इधर तेरह आ गया। अब यहाँ पर देखो पांच गुणे में वन सिक्सटी नाइन इंटू में टू हो गया, तो ये तो ऑप्शन कैंसिल आउट हो गया, ये भी हो गया वन सिक्सटी नाइन ही नीचे दे रहा था, आंसर लगा देते हैं। अगला सवाल, एक कंटेनर ए में स्प्रेड और पानी का 80 लीटर मिश्रण सात अनुपात नौ के अनुपात में है। इस मिश्रण को का 20 लीटर दूसरे कंटेनर बी में स्थानांतरित कर दिया जाता है। फिर कंटेनर ए में 20 लीटर पानी भरा जाता है। फिर इस मिश्रण का 32 लीटर दोबारा कंटेनर बी में स्थानांतरित कर दिया जाता है। कंटेनर बी के मिश्रण में पानी और स्प्रिट का अनुपात ज्ञात कीजिए।
देखो ये सवाल कैलकुलेटिव है, लेकिन अभी रिसेंट ईयर में ये पूछा भी नहीं गया है, पहले पूछा गया है, अभी नहीं, जल्दी में नहीं पूछा गया, तो अच्छा मान सकते हैं। अब कह रहा था ए आ गया, यहाँ पर देखो 80 था टोटल, सात अनुपात नौ था। आपको एक चीज पता होगी कि इस कंटेनर में किसी भी रेशियो में कोई चीज है, पूरा मिश्रण निकालेंगे तो जो बचेगा वो सेम रेशियो में चीज बचेगी, ये तो बात आपको पता होगी। यहाँ पर नौ कर लो। अब इसमें से 20 लीटर निकाला गया, बी में डाला गया, ये बी हो गया, इसमें 20 लीटर डाला गया, यानी कि जो 20 लीटर निकल के आया वो किस रेशियो में होगा भाई, वो इसी रेशियो में होगा, क्योंकि इसी रेशियो में पहले चीज थी, टोटल निकाला तो उसी रेशियो में होगा, यानी कि ये सात अनुपात नौ में होगा हमारा यहाँ पर। अब क्या किया गया है कि उसने निकाल लिया है कितना, 20 लीटर पानी भर दिया उसमें, यानी कि यहाँ से 20 लीटर निकल चुका, बचा कितना 60 लीटर, सात अनुपात नौ में। यानी अब यहाँ से देखो ये एक 16 था टोटल, 16 बराबर में 60 दिया था, अगर स्प्रेड निकालते तो 60 बटे में 16 गुणे में 7 करते, अगर पानी निकालते तो 60 बटे में 16 गुणे में 9 कर देते, इसमें 20 लीटर पानी और मिला दिया गया, यानी कि हम लिख सकते हैं 60 गुणे में 7 बटे में 16, इधर हो जाएगा 540 प्लस का 320 बटे में 16 हो गया। यहाँ से करेंगे तो ये बन गया जीरो चार दो छः पाँच तीन आठ और इधर हो गया सात छक्का बयालीस चार सौ बीस। ये रेशियो हमारा बना जाके, तो जीरो से जीरो चला गया, दो चौकू आठ, इधर लिख लेते दो दूनी चार, दो एकम दो, दो चौकू आठ, दो तीन छः, ये हमारा नया रेशियो निकल कर आया। अब एक चीज बताओ, इसमें क्या हुआ, 20 लीटर पानी मिलाया गया, उसके बाद फिर टोटल 20 लीटर मिलाया गया, उसके बाद रेशियो बन गया इक्कीस अनुपात तैतालीस। अब इससे कुछ भी निकालोगे तो इसी रेशियो में तो निकलेगा, ये अलग रेशियो में निकल जाएगा, इसी रेशियो में निकलेगा। यानी कि जो हमने इसमें बी में ही डाला 32 लीटर, वो किस रेशियो में है, इक्कीस रेशियो तैतालीस में है। बात समझ गए? अब हमसे रेशियो पूछा गया था तो रेशियो पर ही काम कर लेते हैं, या तो एक सेकंड को थोड़ा सा अच्छा से लिख दें तो समझ में आएगी चीज़ें, ठीक है, नहीं तो फिर यही कंफ्यूजन बना रहेगा। तो बी के लिए हम लिख रहे थे, चलो फिर लिखते हैं बी के लिए। भाई यहाँ पर कितना था, 20 था, सात अनुपात नौ में हमने डाला था, इधर 32 था, तो ये इक्कीस अनुपात तैतालीस में। इनका किया सम तो ये 16 आ गया, इनका सम किया तो ये 64 आ गया, इनको बराबर कर लिया सबसे पहले। फिर इधर चार पंजे बीस, चार अट्ठे बत्तीस, यानी कि पाँच अनुपात आठ में है तो पाँच अनुपात आठ कर दिया। ये सब इसलिए किया क्योंकि वो रेशियो में ही पूछ रहा था, एग्जैक्ट पूछता तब हम ऐसा नहीं कर सकते थे। यहाँ पर पाँच चौकू बीस का गुणा होगा तो बीस गुणे में सात और फिर प्लस में आ जाएगा इसमें आठ का गुणा, यानी कि इक्कीस गुणे में आठ हो गया। रेशियो बनाएंगे, इधर हो जाएगा नौ गुणे में पाँच चौकू बीस, इधर हो जाएगा तैतालीस गुणे में आठ हो गया, ठीक है। तो सात दूनी चौदह, एक सौ चालीस हो गया, आठ एकम आठ, आठ दूनी सोलह हो गया। इधर करेंगे आठ छः चार दस की जीरो, हासिल लगा एक दो एक तीन हो गया। इधर बनाएंगे तो नौ दूनी अठारह, एक सौ अस्सी हो गया, आठ तीन चौबीस की चार, हासिल लगा दो हो गया, आठ चौक बत्तीस और दो चौंतीस हो गया। इधर चार आठ चार बारह के दो, हासिल लगा एक तीन दो पाँच हो गया। इधर काट लेते हैं, दो एकम दो, दो पंजे दस, दो चौकू आठ हो जाएगा।
दो चौकू आठ हो गया, दो दूनी चार करेंगे, दो छक्के बारह हो गया, दो दूनी चार, यानी कि चार से हम काट सकते थे, लेकिन कोई बात नहीं, चार दो सत्ते चौदह, दो सत्ते चौदह, दो एकम दो, दो तिया छः और दो एकम दो हो गया, हमारा आंसर आ गया। तो ये सवाल कैलकुलेटिव है, इसको ऐसा नहीं कह सकते इग्नोर कर सकते हैं। तो आपको देखते ही ये समझ में आना चाहिए हमें इसको छोड़ना है, आगे बढ़ के निकलना, जब टाइम बचता तो करेंगे, नहीं बचता तो बिल्कुल नहीं करेंगे। जरूरी नहीं है कि पूरे तीस क्वेश्चन करें, हमारा सिलेक्शन छब्बीस पर भी होगा, सत्ताईस पर भी होगा, ठीक है। अगर अच्छा पेपर आए तो पच्चीस पर भी होगा, जरूरी नहीं है। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना पड़ेगा, अदर सब्जेक्ट भी मेंटेन करने पड़ेंगे, नहीं तो फिर क्या मैथ के भरोसे जाओगे तो टफ आ जाएगा, फिर दिक्कत होगी। अगला सवाल, एक पार में एक निश्चित समय पर बंदरों और मानव आगंतुकों के सिरों की संख्या और पैरों की संख्या की गिनती की गई। यह पाया गया कि चौवन सिर हैं और 148 पैर हैं। पार्क में बंदरों की संख्या क्या होगी? देखो चौवन सिर हैं, अगर आदमी के आदमी होते तो इतने बनते जाके, और अगर मान लो बंदर होते तो इतने बनते जाके, तो दो चौकू आठ, दो पंजे दस हो गया, चार चौकू सोलह, हासिल लगा एक, चार पंजे बीस, एक इक्कीस हो गया। लेकिन टोटल वन फोर्टी एट थे। यहाँ से डिफरेंस किया तो जीरो चार आ गया, यहाँ से डिफरेंस किया सोलह से आठ गया आठ हो गया, दस से चार चला गया तो छः हो गया, यानी कि ये रेशियो हमारा आया। लेकिन यहाँ से दो तिया छः, दो चौकू आठ, दो दूनी चार हो गया और जीरो आ गया, एक बार और कटेगा सत्रह हो गया, दो एकम दो हो गया, यानी कि ये सत्ताईस हो गया। हमारे हिसाब से सत्ताईस टोटल है, लेकिन टोटल थे कितने, चौवन सर ही तो हैं, यानी कि सत्ताईस बराबर में चौवन दिया था। हमें निकालना क्या था, पार्क में बंदरों की संख्या जो क्या थी दस थी, यानी कि दो गुना हो रहा था यहाँ पर भी, तो दस का भी दो गुना कर देंगे तो कितना आ जाएगा, बीस आंसर आ जाएगा। अगला सवाल, सिंपल फार्मूला बेस था, ऊपर लिखा हुआ ए माइनस बी और ए प्लस बी का फार्मूला नीचे भी, यानी कि दोनों को जोड़ देंगे तो आठ पाँच तेरह यानी कि तिरासी हो गया, आठ से पाँच गया तीन, पाँच से दो गया तीन हो गया, दोनों को जोड़ देंगे सात छः तेरह, पाँच तीन आठ हो गया और सोलह से सात चला गया तो नौ हो गया, ये कैंसिल आउट हो गया, यानी कि तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, तीन त्रिका नौ, ए बराबर कितना आ गया ग्यारह बटे में तीन। इसी तरीके से बी बराबर करेंगे तो दोनों को जोड़ देंगे छब्बीस पंद्रह इकतालीस, माइनस करेंगे तो पंद्रह यानी कि ग्यारह आ जाएगा बटे में छः पाँच ग्यारह इकहत्तर हो गया, इंटू में डिफरेंस करेंगे छः से पाँच गया एक, पाँच से एक गया चार, यानी कि ये आ गया बी बराबर। अब वैल्यू पुट कर देते हैं तो एक बटे में ग्यारह गुणे में इकहत्तर माइनस का बीस गुणे में तीन बटे में ग्यारह, तो इकहत्तर माइनस का साठ बटे में ग्यारह हो गया, यानी कि ग्यारह बटे में ग्यारह आंसर क्या आ गया, वन आ गया। अगला सवाल, चौदह व्यक्तियों में से पहले तेरह व्यक्तियों का औसत वजन अठहत्तर किलोग्राम है, चौदहवें व्यक्ति का वजन सभी चौदह व्यक्तियों के औसत वजन से उनतालीस किलोग्राम अधिक है, तो चौदहवें व्यक्ति का वजन ज्ञात कीजिए।
अब यहाँ पर एक चीज देखो सिंपल सी, भाई वो चौदह व्यक्तियों से चौदह व्यक्तियों का एवरेज कुछ भी रहा होगा, उससे वो उनतालीस अधिक है, यानी कि इनको भी पहुंचना पड़ेगा उन्हीं के अंडर में, यानी कि इनके पास उनतालीस चौदह लोगों से अधिक है, जो इनके पास कम रह गया था वही तो वो अधिक लेके बैठा है, तेरह वाले में जो कम रह गया था। यानी कि अगर हम देखें तो अठहत्तर प्लस का उनतालीस बटे में तेरह, तेरह तिया उनतालीस हो गया, यानी कि टोटल सभी लोगों का जो एवरेज है वो कितना रहा होगा, इक्यासी रहा होगा, इसीलिए वो उनतालीस अधिक हो रहा था। अगर नहीं रहा होता तो क्यों अधिक होता। और फिर उसके उनतालीस यहाँ पर कर दो, नौ एक दस के जीरो हासिल लगा एक हो गया, नौ तीन बारह एक सौ बीस आंसर। अच्छा सवाल है, इसको नोट करके रखिएगा, काम में आएगा। अगला सवाल, बी ने एक थोक विक्रेता से 180 प्रति केजी की दर से 15 केजी सेब खरीदे, जो 1 केजी वजन के लिए 950 ग्राम के वजन का उपयोग करता है। बी ने इन सभी सेबों को 180 प्रति केजी की दर से बेचा, लेकिन 1 केजी वजन के लिए 750 केजी के वजन का उपयोग 750 ग्राम वजन का उपयोग किया। इस लेन देन में बी द्वारा अर्जित लाभ ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पर देखो, इस लाइन का तो कोई मतलब नहीं बनता भाई, एक सौ अस्सी रुपए प्रति केजी यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, यहाँ पर उन्होंने क्वांटिटी दे दी, इससे तो कोई मतलब नहीं है। अगर वो एग्जैक्ट कोई वैल्यू निकलवाता तब तो ठीक है भाई। आप एक रुपए की चीज अगर दस रुपए में खरीद रहे, जो भी प्रॉफिट हो रहा है वो दस रुपए की चीज सौ में खरीद रहे हैं, जो भी प्रॉफिट हो रहा है वो बराबर होगा। अब यहाँ पर हुआ क्या था, जब वो खरीदने गया चीज तो उसने उसके लिए एक हजार रुपया, एक हजार ग्राम के पैसे दिए, लेकिन उसको मिले नौ सौ पचास ग्राम की चीज। लेकिन उसने जब बेचा उसको तो उसने अपने पास से सात सौ पचास ग्राम चीज दी, लेकिन उसने पैसे कितने के ले लिया, एक हजार ग्राम का। इस पर हमें प्रॉफिट एंड लॉस निकालना था, तो ये जीरो से जीरो चला गया, इधर इससे चला जाएगा, ये उन्नीस हो गया और ये हो गया पंद्रह पना पचहत्तर। प्रॉफिट कितने का लिया उसने, चार का, किस पर, पंद्रह पर, गुणे में हो जाएगा सौ। तो इधर करेंगे तो पंद्रह तीन पैंतालीस तो ज्यादा हो जाएगा, पंद्रह दूनी तीस, सौ बच गया, पंद्रह छक्का नब्बे, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच हो गया, यानी कि छह बार गया दस बच गया। अब फिर से पॉइंट जीरो, फिर पंद्रह छक्का नब्बे, यानी कि आंसर आ गया twenty six point six percent. लेकिन ये सवाल ऐसा था, अगर आपने प्रैक्टिस की होगी तभी आप कर पाएंगे वहां पर, नहीं तो आपका जरूर दिमाग जाएगा कि एक सौ अस्सी और पंद्रह केजी का कुछ ना कुछ यूज में होगा। ठीक है, अगला सवाल, एक ठोस घन जिसके प्रत्येक कोर की लंबाई 48 सेंटीमीटर है को पिघलाया जाता है। इस पिघले हुए घन से बिना किसी अपव्यय के एक समान ठोस घन जिनमें से प्रत्येक का आयतन इतने सेंटीमीटर क्यूब बनाए जाते हैं, ऐसे कितने छोटे घन बनाए जा सकते हैं। अब देखो 48 वाला था, 48 इंटू में 48 इंटू में 48 हो गया, बराबर में चौंसठ इतने एन बनाए गए होंगे। तो यहाँ पर सोलह चौकू चौसठ, सोलह तिया अड़तालीस हो गया। इधर करेंगे तो चार से कम चार, चार दूनी आठ हो गया, बारह अट्ठे छियानवे हो गया और हासिल लगा नौ, बारह चौक अड़तालीस और नौ जोड़ देंगे तो सत्तावन हो गया, गुणे में तीन हो गया, बराबर में एन, तीन छक अठारह हो गया, तीन सत्ते इक्कीस एक बाईस हो गया। आंसर आप लगा सकते थे, तीन पंजे पंद्रह, पंद्रह और दो सत्रह हमारा आंसर आ जाएगा। अगला सवाल, दो पेंसिल तीन पेन की कीमत इतनी है, सात पेंसिल दो पेन की कीमत पैंसठ है, एक पेन और एक पेंसिल की कुल कीमत कितनी होगी। देखो इस पर कभी भी घर पे भी प्रैक्टिस किया करो ना, तो जो चीज बराबर कर रहे हो उसको बिल्कुल नहीं लिखना। जैसे इसमें सात पेंसिल है और दो पेंसिल है, पेंसिल पे हमें काम नहीं करना, हमें पेन पर काम करना है, लेकिन मल्टीप्लाई सात का इसमें करते हैं तो सात या इक्कीस, केवल पेन लिखेंगे, इक्कीस पेन हो गए, ठीक है। अब यहाँ पर देखो इसमें तीन, दो पेंसिल थी, दो का गुणा हम इसमें करेंगे तो दो दूनी चार पेन हो गए। ये क्या किया हमने, इक्कीस होगा, तो ये बराबर में पचपन गुणे में हमने सात का गुणा किया था, इधर हो जाएगा हमारा पैंसठ गुणे में दो का गुणा। इनका डिफरेंस करेंगे तो ग्यारह से चार गया सात हो गया, सत्रह पी हो गया। इधर करेंगे सत्रह पना पचास, सात, सात पंजे पैंतीस हो गया, सात पंजे पैंतीस और तीन अड़तीस हो गया, ये एक सौ तीस हो गया। इधर करेंगे पाँच, आठ से तीन गया तो पाँच, तीन से एक गया तो दो हो गया। पी बराबर में सत्रह एकम सत्रह, सत्रह पना पचासी, यानी कि ये किसका आ गया, एक पेन की कीमत आ गई। समझ रहे हो ना भाई, करना आपको वही है, आपने क्वेश्चन सॉल्व की होंगी, लेकिन आपको कितना कम लिखना उस पर डिपेंड भी करता है। अब यहाँ पर देख लो हमें मिल गई एक पेन की कीमत, तो हम इससे काम कर लेते हैं सात पेंसिल, पेंसिल और प्लस में पंद्रह दूनी तीस हो जाएगा, तो पैंसठ माइनस का तीस कर देते हैं, यानी कि पाँच छः से तीन गया तीन, तो पेंसिल की कीमत कितनी आ गई, पाँच रुपये आ गई। इन दोनों को जोड़ देंगे तो आंसर बीस। अगला सवाल, डेढ़ सौ मीटर चौड़ी एक सड़क के दोनों ओर समान ऊंचाई वाले दो खंभे लगे हुए हैं। इन खंभों के बीच सड़क के एक बिंदु से खंभों के उन्नयन कोण x डिग्री वाई डिग्री इस प्रकार है कि टेन एक्स बराबर इतना है, टेन वाई बराबर इतना है, प्रत्येक खंभे की ऊंचाई बताइए। देखो डेढ़ सौ मीटर ये थी रोड हमारी, अब दोनों ओर खंभे थे, यानी कि ये इधर रहा और इधर रहा, छोटे बड़े होंगे कुछ भी होंगे, ये इनका कोई सेंटर है यहाँ पर और ये यहाँ पर। अब कह रहा था समान ऊंचाई वाले, यानी कि दोनों कंडीशन में ऊंचाई समान है। अगर हम ये x ले लें, ये अगर y ले लें तो ये तीन होगा, ये पाँच होगा और ये कितना होगा, दो और पाँच होगा, लेकिन लंबाई समान है तो हमें क्या करना पड़ेगा, बराबर करना पड़ेगा। यानी कि इसमें तीन का गुणा कर दें, इसमें दो का गुणा कर दें, तो इसमें भी दो का करना पड़ेगा, इसमें भी तीन का, ये भी छः बन गया, ये भी, तो इधर ये पंद्रह हो गया, इधर ये कितना हो गया, दस हो गया, दोनों को जोड़ेंगे तो पच्चीस, पच्चीस बराबर में डेढ़ सौ दिया था, हमें क्या चाहिए थे, प्रत्येक खंभे की लंबाई यानी कि छह बराबर, तो ये तो छह गुना हो रहा था, इसका छह गुना कर देंगे तो छत्तीस हमारा आंसर। अगला सवाल, यदि छह अंकों की संख्या इतने से विभाज्य है तो PQ का अधिकतम संभावित मान क्या होगा। तो ग्यारह पी नौ क्यू और ये फोर हो गया, आठ तिया चौबीस, यानी कि आठ की डिविजिबिलिटी हमें चेक करना पड़ेगा, यहाँ पर फोर है, ठीक है। अब यहाँ पर हमें आठ का चेक करने के लिए ये नंबर चाहिए, तो मैक्सिमम नंबर चाहिए। अब ऑप्शन में एक चीज देखो, यहाँ पर लिखा हुआ था, ये करेंगे तो ये अड़सठ लिखा हुआ था, सत्रह चौकू अड़सठ होता, सत्रह तो रख नहीं सकते हम, अब चार बचा हुआ था। अब यहाँ पर सात अट्ठे छप्पन हो गया, इधर करेंगे तो आठ चौक बत्तीस हो गया, इधर करेंगे तो सात छक्का बयालीस हो गया। सबसे बड़ा नंबर आपको क्या दिख रहा है इनमें, आठ दिख रहा, हम आठ ही रख के देखते हैं। तो आठ एक आठ से डिवाइड करेंगे, आठ एकम आठ, आठ दूनी सोलह, आठ तीन चौबीस, यानी कि आठ से सेटिस्फाइड हो गया, यानी कि क्यू बराबर क्या है, आठ है हमारा। यानी कि कुल मिलाकर जब इतना निकल आया, हमें मैक्सिमम नंबर चाहिए, यानी कि ये भी ऑप्शन हो सकता था, ये भी, बस एक बार हमें क्या करना था, चेक करना था कि तीन की डिविजिबिलिटी क्या कह रही है। तो ये एक दो हो गया, नौ दो ग्यारह हो गया, ग्यारह और चार पंद्रह हो गया, खेल खत्म हो गया उसका, यानी कि पंद्रह या तो पूरा कर लो, आठ पंद्रह हो गया, पंद्रह और आठ कितना हो गया, तेईस हो गया। अब तेईस में देखो एक हमारे पास ये बचा है, एक हमारे पास सात बचा, तो सात जोड़ेंगे तीस आ रहा ना, बात खत्म हो गई, आठ सत्ते छप्पन आंसर। बाकी भी सिंपल था, आप बना सकते थे। अगला सवाल, हरी कमल और ललित ने एक चुनाव लड़ा जिसमें इतने वोट पड़े और कोई भी वोट अवैध नहीं था। कमल को हरी और ललित द्वारा प्राप्त कुल वोटों से बयालीस परसेंट अधिक वोट प्राप्त हुए। देखो कमल को कमल को हरी और ललित द्वारा प्राप्त इतने वोटों से इतना अधिक प्राप्त हुआ। इन दोनों का अगर देखते तो दो, चार और दो सौ बयालीस, इसका मान दिया गया था सिक्स जीरो फाइव जीरो। हम हंड्रेड बराबर निकालते हैं, सिक्स जीरो फाइव जीरो अपॉन में टू फोर टू इंटू में हंड्रेड हो गया, तो दो एकम दो, दो दूनी चार, दो एकम दो हो गया, दो पंजे दस हो गया, पाँच एकम पाँच, पाँच से पूरा पूरा ये कट जाएगा, यानी कि टोटल पच्चीस सौ वोट ये आ गए किसके, हरी के और ललित के। हमें चाहिए किसका, ललित का, यानी कि टोटल वोट इतने थे, इसमें से आठ परसेंट किसको मिल गए, ललित को, ठीक है। और इसके बाद हरी को निकालने थे ना, हरी का हम इसमें से घटा लेंगे, यानी कि जीरो से जीरो, आठ पन्ना चालीस हो गया, आठ छंग अड़तालीस हो गया, चार सौ चौरासी वोट मिले हैं इसको, तो चार सौ चौरासी में से हटा देंगे, दस से चार गया तो छः हो गया, नौ से आठ गया एक हो गया, जीरो आंसर आ गया। अगला सवाल, अब इसमें देखो पॉइंट तो सभी में सेम है ना, पॉइंट से तो कोई मतलब नहीं है, तो आप बाकी यहाँ पर देख लेते हैं। ये चार तिया बारह हो गया, चार एकम चार, नीचे करेंगे तो चार छंग चौबीस, चार छंग चौबीस हो गया, इंटू में यहाँ पर सात दो नौ, नौ की डिविजिबिलिटी है, नौ तिया सत्ताईस, नौ एकम नौ, और इधर भी हो गया नौ छक्का चौवन, नौ छक्का चौवन हो गया। अब देखो सभी में पूरे में रूट लगा हुआ था, तो इकतीस बाहर आ, चार से चार तो कैंसिल आउट कर लो पहले, नौ से नौ कैंसिल आउट कर लो, यानी कि इकतीस बटे में छियासठ बाहर आ गया आंसर। अगला सवाल, दो मित्रों ए और बी ने क्रमशः इतने और इतने का निवेश करके एक व्यवसाय शुरू किया। वे अपनी आय को अपने निवेश के समान अनुपात में वितरित करते करने के लिए सहमत हुए। एक वर्ष के बाद अर्जित लाभ इतना था, उनमें से प्रत्येक ने अपने संबंधित लाभ में इतना जोड़कर एक अलग परियोजना में निवेश किया। यदि इस परियोजना में इतने की आय हुई थी तो ए तो अर्जित लाभ में ए का हिस्सा कितना होगा। तो देखो इसमें दो कंडीशन से यानी कि दो तरीके से सवाल आया है।
एक सवाल में दो सवाल किए गए हैं कुल मिलाकर। ये पंद्रह हो गया, ये पच्चीस हो गया, यानी कि पाँच तिया पंद्रह पचम पच्चीस, तो आठ बराबर में ये हो गया आपका one two three four five, तीन बराबर निकालेंगे तो ये आठ सत्ते छप्पन हो गया, आठ पन्ने चालीस हो गया, यानी कि ए का जो प्रॉफिट आया वो पचहत्तर हज़ार इंटू में तीन और बी का आ जाएगा पचहत्तर हज़ार इंटू में पाँच हो जाएगा। ठीक है, अब इन्होंने क्या किया, पचास पचास हज़ार और इन्वेस्ट किए, यानी कि इसने भी पचास हज़ार इन्वेस्ट कर दिए और इन्होंने भी पचास हज़ार इन्वेस्ट कर दिए। बात समझ में आई? तो सबसे पहले रेशियो ही बनाना पड़ेगा। तो क्या देखो अब इसमें क्या करोगे, जोड़ोगे ना इन दोनों को, तो ऐसा कर लेते हैं, पच्चीस तिया पचहत्तर हो गया, पच्चीस दूनी पचास हो गया, ठीक है, पच्चीस तिया पचहत्तर हो गया और पच्चीस दूनी पचास हो गया, ठीक है, तीन जीरो इधर आ गए, तीन जीरो इधर है, तीन जीरो इधर है, तीन जीरो इधर है, यानी कि तीन त्रिका नौ और नौ दो ग्यारह टोटल इधर बन गया। इधर करेंगे तो पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह दो सत्रह बन गया, यानी कि यहाँ पर टोटल कितना आ गया, सात एक आठ हो गया और दो हो गया, यानी कि अट्ठाईस बराबर आपको दिया गया था four two one two three four, आपको ग्यारह बराबर निकालना था। तो चौदह दूनी अट्ठाईस हो गया, चौदह तिया बयालीस हो गया, इधर करेंगे तो ये पंद्रह हजार आ जाएगा, गुणा करेंगे तो one six five triple zero answer. ठीक है, तो थोड़ा सा ये भी कैलकुलेटिव था। अगला सवाल करते हैं। यदि एक वृत्त की जीवा इतनी दी गई है तो वृत्त की त्रिज्या होनी चाहिए। तो देखो एक सिंपल सी बात समझो, ये यहाँ पर कोई जीवा हमने मान ली दस, ठीक है, यहाँ से ये ले लिया, ये हो गया पाँच, या तो ऐसा करो आठ मानो, चार हो गया और ये यहाँ पर हो जाएगा तीन, ये हो गया यहाँ पर पाँच। ठीक है, अब एक चीज़ यहाँ से समझने की कोशिश करना कि हमने जीवा को आधा कर दिया, उससे रेडियस बड़ी आई है, बिल्कुल आई बड़ी, ये तो कॉमन सेंस वाली बात हो गई ना, इसमें तो कुछ दोहराना नहीं है। वही चीज़ यहाँ पर इन्होंने आधा कर दिया। अब एक बात बताओ, अगर ये जीवा हम यहाँ पर रख देते हैं, बिल्कुल किस पर व्यास उसको बना देते हैं, तो ये बताओ ये आठ हो गया यहाँ पर पूरा, तो रेडियस कितनी होगी, चार होगी, यानी कि रेडियस बराबर भी चार हो गई, इधर रेडियस बड़ी होगी चार से, तो कौन सी कंडीशन फॉलो हो रही है दोनों में? आप चाहें उससे जो आपको वैल्यू दी गई उससे कर लें, चाहे आप इस तरीके से कर लें, आपका आंसर आ जाएगा। अगला सवाल, वर्ग अंतराल और उनकी संबंधित बारंबारताओं वाले बारंबारता आवंटन सारणी के रूप में प्रस्तुत आंकड़ों के एक समुच्चय का बहुलक इतना था। बहुलक वर्ग की निचली सीमा इतनी थी, बहुलक वर्ग की बारंबारता इतनी थी, बहुलक वर्ग से ठीक पहले वाले वर्ग अंतराल की बारंबारता बत्तीस थी और बहुलक वर्ग के ठीक बाद वाले वर्ग अंतराल की बारंबारता पच्चीस थी। तो बहुलक वर्ग की चौड़ाई क्या होगी? चौड़ाई का मतलब क्या हो गया, रेंज हमसे पूछी गई है। ठीक है, तो या फिर यहाँ पर देखो बहुलक वर्ग की निचली और बहुलक दिया गया था, यानी कि अगर हम लिखें मॉड का फार्मूला तो क्या होता है, लोअर लिमिट प्लस का एफ जीरो माइनस का एफ वन, सेम नंबर नीचे उतार लेते हैं, एफ जीरो माइनस का एफ वन और फिर माइनस का एफ टू, बस इतना ध्यान रखना इसमें टू का मल्टीप्लाई हो जाता है, इंटू में क्या हो जाएगा, रेंज हो जाएगी, ठीक है। तो बस हमको यही तो निकालना था। तो देखो मॉड कितना दिया गया था, 48.5 दिया गया था। लोअर लिमिट कह रहा था बहुलक वर्ग की निचली सीमा, यानी कि 46.5 प्लस का कह रहा था बहुलक वर्ग के बारंबारता 34 थी, यानी कि बारंबारता क्या होता है एफ जीरो, यानी कि 34। एफ वन क्या होता है, जैसे लिखे होते तीन नंबर लिखे होते तो एफ जीरो होता है, ये एफ वन होता है, ये एफ टू होता है, इसी तरीके से चीज़ें चलती हैं। बहुलक वर्ग से ठीक पहले वाले वर्ग अंतराल की बारंबारता बत्तीस थी, यानी कि ये बत्तीस हो गया। अपॉन में टू इंटू में थर्टी फोर माइनस का हो जाएगा कितना, एफ वन कितना लिया था ऊपर थर्टी टू माइनस का बहुलक वर्ग के ठीक बाद वाले की पच्चीस दे दी थी। इसको सॉल्व करना था, हमारा आंसर आना था, ठीक है। कैलकुलेशन कर लेते हैं, थोड़ा सा कैलकुलेटिव था बस, ठीक है। इनका डिफरेंस दो बच गया और प्लस में बराबर में इनका डिफरेंस दो हो गया, बटे में इधर हो गया अड़सठ माइनस का हो गया पाँच दो सात तीन दो पाँच, यानी कि ग्यारह आ गया, यानी कि बटे में ग्यारह इंटू में रेंज, यानी कि दो से दो कैंसिल, तो आर बराबर में ग्यारह आंसर। अगला सवाल, सबसे पहले तो ब्रैकेट सॉल्व कर देंगे, उसमें भी डिवाइड, यानी कि चौदह बटे में पंद्रह गुणे में हो जाएगा पैंतालीस बटे में चौबीस, तो पंद्रह तिया पैंतालीस, तीन अट्ठे चौबीस हो गया, दो चौकू आठ हो गया, दो सत्ते चौदह हो गया, यानी कि बारह बटे में इक्कीस गुणे में सात बटे में चार हो गया, चार तिया बारह हो गया, सात तिया इक्कीस हो गया, यानी कि तीन से तीन कैंसिल आउट, यानी कि ये पूरा टर्म कितना बन गया, वन बन गया। अब उसके बाद इसका नंबर आता है, यानी कि छत्तीस बटे में पैंतालीस गुणे में पच्चीस बटे में चौबीस हो गया, तो बारह दूनी चौबीस, बारह तिया छत्तीस हो गया, पचम पच्चीस हो गया, पाँच नेम पैंतालीस हो गया, इधर करेंगे तीन तिरका नौ, यानी कि पाँच बटे में छः हमारा यहाँ पर आ गया। एक बटे छः गुणे में था तो एक बटे छः गुणा करेंगे, यानी कि पाँच बटे में छत्तीस हो गया, माइनस का कितना हो गया था वन, यानी कि जब इसको देखो ये पूरा सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर लिखते हैं एक बटे में आठ प्लस में, क्योंकि ये ब्रैकेट सॉल्व करने के बाद हमें फिर पूरा एक तरफ से हम लिख सकते हैं, ठीक है। तो ब्रैकेट हमारा सॉल्व हो चुका है, तो छत्तीस माइनस का पाँच करेंगे इकतीस, वो भी किसका आ जाएगा, माइनस का इकतीस बटे में छत्तीस आ गया, प्लस में सत्ताईस बटे में छत्तीस हो गया। इन दोनों को पहले सॉल्व कर लेते हैं, यानी कि माइनस का चार बटे में छत्तीस हो गया, चार नेम छत्तीस हो गया, यानी कि एक बटे में आठ माइनस का एक बटे में नौ, ये हो जाएगा बहत्तर और एक बटे में बहत्तर आंसर। अगला सवाल, दस हजार पर बीस परसेंट वार्षिक दर से चक्रवृद्धि ब्याज इतना है, यदि चक्रवृद्धि अर्धवार्षिक रूप से की गई हो तो मूलधन कितने वर्षों में निवेश किया जाएगा। तो देखो रेट हमारी कितनी हो गई, दस परसेंट हो गई, तो दस से चीज कितनी हो रही, ग्यारह हो गई। अगर हमें एन की बात पता लग जाए तो हमारा निकल आएगा कि कितने वर्षों में हो रही है। अब लेकिन राशि क्या हुई, दस हजार से दस चार छः चार एक बन गई। अब एक चीज तो कंफर्म हो गई, इसको काट के कहीं जा नहीं सकते आप, तो यानी कि दस की पावर कुछ रही होगी, दस की पावर देखो चार रही हमें दिख गई, तो ये भी ग्यारह की पावर चार होगी। अगर कंफ्यूजन हो तो तेरह सौ इकतीस गुणे में ग्यारह फटाफट करके देख लो, नहीं तो ये होना ही होना, नहीं तो कैसे आंसर आ पाएगा। तो एन बराबर चार आया कब, जब हमने अर्धवार्षिक रेट ली, तो ये समय भी उसी तरीके से आया होगा। तो अगर हमको मान लो टाइम दिया जाता तो हम क्या करते, जैसे एक्चुअल में अगर हमें टाइम लिखना होता तो टी गुणे में दो कर देते। जैसे मान लो एक साल में अगर छः छः अर्धवार्षिक लिखना हो, छः छः महीने की दो स्लैब बनती हैं, यानी कि एक में दो का गुणा कर देते हैं तभी तो आता है। तो यही चीज़ तो यहाँ पर हुई है। तो हमारा जो एक्चुअल टाइम निकल के आया चार बराबर में टी गुणे में दो, तो हमारा टाइम था कितना एक्चुअल में, मतलब रियलिटी में कितना था, दो था, दो वर्ष के लिए था। तो इस तरीके से इसको करना था। अगला सवाल, एक व्यापारी अपने माल का विक्रय मूल्य क्रय मूल्य से बयालीस परसेंट अधिक अंकित करता है। वह अपना माल अंकित मूल्य पर पंद्रह परसेंट छूट देकर बेचता है, उसका लाभ परसेंटेज क्या होगा। अब देखो ये सवाल वही बन गया कि कोई चीज़ थी सौ से उस पर वृद्धि की गई, फिर उस पर कमी की गई, तो कितना वृद्धि हुई कितनी कमी हुई। तो यानी कि क्रय मूल्य से बयालीस परसेंट अधिक किया, यानी कि क्रय मूल्य से बयालीस परसेंट अधिक किया तो बयालीस प्लस का हो गया, माइनस पंद्रह हो गया, प्लस माइनस माइनस होता है बयालीस गोड़े में पंद्रह बटे में सौ हो गया। तो इनका डिफरेंस करेंगे तो बारह से पाँच गया सात, तीन से एक गया दो, माइनस का हो गया, पंद्रह दूनी तीस हो गया, पंद्रह चौकू साठ और तीन तिरसठ यानी कि सिक्स पॉइंट थ्री हो गया। इनका डिफरेंस करेंगे तो सत्ताईस से सात गया तो बीस हो गया, बीस दशमलव सात आ गया। इसको राउंड ऑफ करोगे तो इक्कीस परसेंट हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है, ये तो पता होगा ना, वो सवाल आता है कि सौ से एक सौ बीस परसेंट बढ़ाया तो एक सौ बीस, फिर इस पर बीस परसेंट कमी कर दी तो चार चार परसेंट की हानि निकालते थे। ये उसी तरीके का सवाल है। ठीक है, अगला सवाल, यदि अट्ठाईस सौ पर दस परसेंट की वार्षिक दर से तीन वर्षों में प्राप्त साधारण ब्याज एक्स है और इतने चौदह परसेंट की दर से बाईस वर्षों में प्राप्त साधारण ब्याज इतना है तो एक्स अपॉन वाई का मान क्या होगा। यानी कि हमें इंडिविजुअल इसमें वैल्यू निकालनी थी। तो फार्मूला आपको पता ही है क्या होता है, अट्ठाईस सौ पी आर टी अपॉन में हंड्रेड होता है, उसी पर हमें काम करना था, बटे में सौ हो गया, यानी कैंसिल आउट हो गया, हमारे पास ये आ गया। यहाँ पर बासठ सौ गोड़े में चौदह परसेंट इंटू में बाई, यानी कि टाइम हमें पता नहीं है, बराबर में दे दिया था सत्रह सौ छत्तीस, ये कैंसिल आउट हो गया। इधर करेंगे तो सात दूनी चौदह हो गया, सात दूनी चौदह तीन बच गया, सात चौक अट्ठाईस हो गया, सात अट्ठे छप्पन हो गया। दो से काट लेंगे, दो एकम दो, दो दूनी चार, दो चौकू आठ हो गया, यानी कि बाई बराबर में लिख सकते हैं वन टू फोर अपॉन में सिक्सटी टू, जो कि दो बार पूरा पूरा कट जाएगा। तो बाई बराबर इतना आ गया, यानी कि एक्स अपॉन में वाई करोगे तो दो सौ अस्सी सॉरी अट्ठाईस गुणे में दस गुणे में तीन बटे में आ जाएगा दो। तो इधर किया तो दो एकम दो, दो चौकू आठ, यानी कि चार सौ बीस, समझ रहे हो, चार सौ बीस आंसर आया है। चलिए फिर ये आपके पूरे तीस सवाल थे। ठीक है, आप ऐसा नहीं कह सकते कि बिल्कुल आसान पेपर था, ऐसा भी नहीं कह सकते बिल्कुल टफ था। यहाँ से सीखने वाली चीज़ें ये हैं कि बहुत से लोगों को देखे हैं मैंने कि उनके नंबर मैथ में बहुत कम है, फिर भी वो 300 प्लस करके गए। उनका रीज़न क्या है, उन्होंने पता रीजनिंग में अच्छा किया, जीएस में अच्छा किया, इंग्लिश में अच्छा किया, क्योंकि ये पोर्शन तो इजी रहे, अकेले मैथ से थोड़ी ना होता है।
और फिर गिने चुने चार पांच लोग होते हैं, यानी कि जैसे अब मान लो इन द सेंस आप सिंपल सा देखो कि लड़के पढ़ने वाले होते हैं वो ज़्यादा इधर उधर नहीं वो पगले आते हैं कि मेरे इतने आ रहे हैं, ये गड़बड़ हो गया वो गड़बड़ हो गया। भैया आप बताओ, देखो तीन सौ से प्लस तो जा ही रहे हैं ना सब लोग अच्छे पढ़ने वाले, अब सात हज़ार बच्चे नहीं होंगे। तो आप फोकस मैथ पे ही नहीं करना, आपको रीजनिंग भी करनी है, जीएस भी करनी है और इंग्लिश भी करनी है। ये बात समझ चलो। हाँ, बस जीएस का ऐसा है कि आप मैथ, रीजनिंग और इंग्लिश में अच्छा करने लगे मॉक टेस्ट या फिर जो भी पीवाईक्यू है, उसके बाद जीएस को ज़्यादा टाइम दें, नहीं तो क्या है पैरेलल टाइम दें, कम दें, पहले इस पर काम कर लें। सबसे पहले रीजनिंग और इंग्लिश, क्योंकि रीजनिंग इंग्लिश ऐसी चीज़ होती है कि आप इसमें हंड्रेड परसेंट स्कोर कर सकते हैं। इंग्लिश में चलो दो चार गलत भी हो जाते हैं, लेकिन रीजनिंग में तो कर सकते हो ना, ये तो सभी मानते होंगे। और फिर आप अगर रहते हैं कि हम सौ के सौ सवाल कर लें तो फिर कैसे चलेगा। आप भी अगर अभी अभी करे होंगे घर पर बैठ के तो आपने भी चौबीस से पच्चीस सवाल आसानी से कर लिए होंगे। अब ये पांच सवाल नहीं हुए तो नहीं हुए भाई, अगर चौबीस भी किए तो बहत्तर नंबर खराब नहीं होते मैथ में। यहाँ पर आप ये देखो कि नंबर का एक रेशियो क्या चलता है भाई, तीन का मल्टीप्लाई होता है, एकदम हवा में नंबर बढ़ते हैं, हवा में गिरते हैं। तो ये चीज़ ध्यान रखो, आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, ऊपर से कैलकुलेशन पे काम करो। जो भी अच्छे सवाल आते हैं उनको ऐसा नहीं कि आप मॉक टेस्ट लगा रहे हैं फिर लिख के रख लिए बात खत्म, उनको बार बार देखना पड़ेगा, उनको बार बार प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, तभी चीज़ें आएंगी। और फिर ये चीज़ समझ लो, अगर आपने सवाल पढ़ा पेपर में, अगर आपको नहीं आता तो बिल्कुल छोड़ दो, कसम नहीं खाइए कि हमको सभी करने हैं, आपको सब सब्जेक्ट पे कमांड लेकर चलनी है, ठीक है। अब आगे ये भी मान के चलो कि बहुत अच्छे, देखो अब ये बात अलग है, वो कुछ लोग कहेंगे कि रिपीटर बैठते हैं, ये बैठते हैं, अपने ऊपर लेके देखो भाई, अगर आपको अच्छी पोस्ट नहीं मिली आप हंड्रेड परसेंट दूसरा पेपर देंगे। वो अलग चीज़ है कि एसएससी में वेटिंग लिस्ट वगैरह होना चाहिए, वो अलग बात है, वो तो उसमें ज़्यादा हम तो कुछ नहीं कर सकते अभी इतने छोटे चैनल से, लेकिन हाँ ये चीज़ होनी चाहिए। बाकी तो सब सही है, करिए अच्छे से तैयारी और फोड़ के आना है। दो हज़ार चौबीस आपका ही होना चाहिए। इसी तरीके से अभी से लग जाओ। अगर आप अरबी रेस्ट कर लिए और बरसाती मेढक बन के कहीं आंसर किया आ गए, वो नोटिफिकेशन आ गया फिर निकल के आ गए, डजेंट मैटर क्या कर रहे हो तुम यार, ठीक है। चलो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, बहुत बातें होंगी, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।